यूपी में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही अपने नेता को लेकर चुनावी पार्टियों की सजगता काफी बढ़ जाती है। ऐसे में नेताजी की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए कोई लाइसेंसी हथियार रखना लाजमी है, पर कई बार वो हथियार पुलिस के नजर में आते ही उन्हें जमा करने के आदेश मिल जाते हैं। पर हाल ही में Allahabad High Court ने इस पर बड़ा फैसला लिया है। High Court का कहना है कि चुनाव के दौरान बिना किसी वजह शस्त्र जमा करने के लिए किसी को बाध्य न किया जाए। यह आदेश न्यायमूर्ति एस डी सिंह ने राजापुर प्रयागराज के निवासी नगर पालिका परिषद के सेवानिवृत्त अधिशासी अधिकारी और बख्शी एजुकेशन ट्रस्ट के अध्यक्ष अनीश अहमद की याचिका को निस्तारित करते हुए दिया है। High Court ने हरिहर सिंह केस में पहले ही आदेश जारी किया है, जब तक आपराधिक केस की ठोस वजह न हो किसी को चुनाव के दौरान शस्त्र जमा करने के लिए बाध्य न किया जाए। इसके बावजूद उसे शस्त्र जमा करने को कहा जा रहा था, जिस पर कोर्ट ने कहा कि आपराधिक केसों पर विचार कर लिखित आदेश दिए जाएं। कोर्ट ने डी जी पी को निर्देश दिया था कि सर्कुलर जारी कर सभी जिलों के एस एस पी व एस पी को आदेश का पालन करने के लिए निर्देश दिए जाएं, क्योंकि कुछ गन लाइसेंस होल्डरों द्वारा लोकसभा चुनाव में असलहों को लेकर मतदाताओं को डरा धमका सकते हैं। इस प्रकार की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए चुनाव से पहले गन लाइसेंस जमा करा लिया जाता है। आचार संहिता लागू होते ही हथियारों को जमा करने की सूचना पुलिस द्वारा हथियार मालिकों को उनके मोबाइल पर भेज दी जाती है। पुलिस के पास लगभग सभी लाइसेंसी हथियार मालिकों के मोबाइल नंबर मौजूद होते हैं। जो लोग इसे नजरअंदाज करते हैं, पुलिस उनके खिलाफ नियमानुसार कार्रवाई करती है। बता दें, Arms Act उन्नीस सौ उनसठ के तहत भारत का कोई भी नागरिक आत्मरक्षा के लिए प्रशासन से लाइसेंस लेकर हथियार ले सकता है। हथियार का लाइसेंस देने के लिए राज्य के गृह मंत्रालय और जिलाधिकारियों को शक्ति दी गई है। लाइसेंसी हथियार के लिए तय प्रक्रिया के तहत एप्लीकेशन देनी होती है। अगर जांच में एप्लीकेशन सही होती है तो हथियार दे दिया जाता है। कोई भी लाइसेंसी हथियार रखने के लिए कुछ नियम और शर्तें भी बनाई गई हैं, जिनका पालन करना अनिवार्य होता है। जैसे कि लाइसेंसी हथियार का इस्तेमाल दिखावे या रुतबे साबित करने में नहीं किया जा सकता। किसी भी शादी ब्याह, पार्टी या उत्सव के समय खुशी जताने में इसका उपयोग नहीं किया जा सकता। किसी को डराने धमकाने के लिए लाइसेंसी हथियार काम में नहीं लिया जा सकता। जिस व्यक्ति के नाम पर हथियार है केवल उसे आत्मरक्षा में चला सकता है, किसी और को बेच नहीं सकते। शिकार, मनोरंजन में उपयोग नहीं कर सकते। हथियार के दम पर गुंडागर्दी नहीं कर सकते। प्रशासन जब कहे तब हथियार को थाने, पुलिस लाइन या गन स्टोर में जमा कराना होगा। ऐसा अक्सर चुनावों के समय होता है। अगर इन नियम शर्तों का पालन नहीं होता तो लाइसेंस रद्द कर हथियार वापस लिया जा सकता है। साथ ही लाइसेंस धारक को सजा भी हो सकती है। इसके तहत लाइसेंसी हथियार से किसी दूसरे की जान खतरे में डालने पर दो साल की जेल या एक लाख रुपए जुर्माना या दोनों ही हो सकता है। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें Baten UP Ki.